नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। uddhav thackeray सरकार में मंत्री और एनसीपी के नेता नवाब मलिक लगातार एनसीबी के जोनल डायरेक्टर Sameer wankhede पर तमाम आरोप लगा रहे थे, लेकिन अब कहीं ना कहीं वो खुद ही शिकंजे में फंस चुके हैं। अब Mumbai जिला सेंट्रल कॉर्पोरेटिव बैंक ने नवाब मलिक पर 1000 करोड़ रुपए का मानहानि का मुकदमा दर्ज किया है और इस पूरे मामले में Bombay High Court ने नवाब मलिक से जवाब मांगा है। Bombay High Court ने छह हफ्ते के अंदर नवाब मलिक को जवाब देने के लिए कहा है। आपको बता दें, ये पूरा मामला Mumbai जिला सेंट्रल कॉर्पोरेटिव बैंक से जुड़ा हुआ है। बता दें कि बैंक की ओर से जो मुकदमा दायर किया गया है उसमें कहा गया है कि नवाब मलिक और दूसरे लगभग सात लोगों ने बैंक की छवि खराब करने के लिए दरअसल कुछ होर्डिंग लगाए थे और Mumbai की सबसे व्यस्त सड़क और चौराहों पर ये होर्डिंग लगाए गए थे, जिसमें बैंक के खिलाफ तमाम तीखी और आपत्तिजनक टिप्पणियां लिखी गई थी। इतना ही नहीं, होर्डिंग कथित तौर पर ये धारणा बनाने के इरादे से लगाए गए थे कि बैंक भ्रष्ट है और उसकी जमा राशि सुरक्षित नहीं है, यानी लोगों ने जो पैसा इस बैंक में जमा किया है वो सुरक्षित नहीं है। ये तमाम धारणाएं लोगों के मन में बने, इसको लेकर ये होर्डिंग लगाए गए थे। बैंक की ओर से ये भी जानकारी Bombay High Court में इस मुकदमे में दी गई है कि दरअसल इसको लेकर पहले ही नवाब मलिक को एक नोटिस भी बैंक की ओर से जारी किया गया था। बैंक की ओर से नवाब मलिक से ये मांग की गई थी कि वो माफी मांगे और जो उन्होंने तमाम आपत्तिजनक बातें बैंक के बारे में लिखी गई हैं वो वापस लें, लेकिन नवाब मलिक ने इस तरीके से कोई माफी नहीं मांगी, कोई अफसोस इस पूरे मामले को लेकर जाहिर नहीं किया गया। बजाय इसके नवाब मलिक ने कहा कि दरअसल एनसीबी का इस पूरे मामले से कोई लेना देना ही नहीं है, एनसीबी ने ये कुछ भी नहीं किया है जिस तरीके के उन पर आरोप लगाए जा रहे हैं। लेकिन अब इस पूरे मामले को लेकर बैंक ने Bombay High Court का दरवाजा खटखटाया है। नवाब मलिक पर एक हजार करोड़ रुपए का ये मानहानि का मुकदमा दर्ज किया गया है। आपको बता दें, बैंक की ओर से जो वकील पेश हुए अखिलेश चौबे, उन्होंने जो मुकदमा ये दायर किया है उसमें जानकारी दी है कि दरअसल एक से चार जुलाई के बीच नवाब मलिक की ओर से बैंक के खिलाफ ये कई होर्डिंग्स जो हैं वो Mumbai की सबसे व्यस्त सड़क और चौराहों पर लगाए गए थे। होर्डिंग से बैंक की प्रतिष्ठा को नुकसान पहुंचा है और यही वजह है कि ये मानहानि का मुकदमा नवाब मलिक पर दर्ज किया गया है। साथ ही इस बात का भी जिक्र किया गया है कि दरअसल बैंक की छवि को बड़े पैमाने पर जनता के बीच धूमिल करने की कोशिश की गई है, जिससे बैंक के संचालन और बिजनेस को काफी नुकसान भी हुआ है। मलिक और जो दूसरे लोग इस पूरे मामले से जुड़े हुए हैं उन्होंने बड़े पैमाने पर जनता के दिमाग में ये बात पहुंचाने की कोशिश की है कि बैंक भ्रष्ट है और उसमें जमा उनकी राशि सुरक्षित नहीं है। अब याचिका में बैंक की ओर से ये कहा गया है कि मलिक और दूसरे लोग बैंक से पूर्ण रूप से बिना शर्त माफी मांगे। साथ ही ये भी कहा गया है कि बैंक के खिलाफ जो उन्होंने होर्डिंग लगाए हैं, जो आरोप लगाए हैं, उन्हें वापस लिया जाए और उन्हीं जगहों पर Nawab Malik और ये तमाम दूसरे लोग दूसरे होर्डिंग लगाएं जिसमें इस गलत जानकारी को सही किया जाए। तो ये तमाम मांगे फिलहाल बैंक की ओर से आ, मांगी गई हैं। जाहिर तौर पर जिस तरीके से Nawab Malik पर ये आरोप लगे हैं, मुश्किलें Nawab Malik की बढ़ेंगी, क्योंकि छह हफ्ते के अंदर Nawab Malik को अब Bombay High Court में इन तमाम आरोपों का जवाब दाखिल करना होगा। गंभीर आरोप हैं, लेकिन सवाल यह है कि आखिर Nawab Malik ये सब कुछ क्यों कर रहे हैं। दरअसल आपको बता दें कि कॉर्पोरेटिव बैंक के खिलाफ इस तरीके की जो टिप्पणी है, जिस तरीके की बातें हैं, वो Nawab Malik और तमाम दूसरे लोगों की तरफ से लिखी गई हैं जो कि एनसीपी से जुड़े हुए हैं, ये भी बैंक की ओर से कहा गया है। और आपको बता दें फिलहाल सहकारिता मंत्रालय का गठन कर दिया गया है, जिसके मंत्री जो हैं वो केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह हैं, सहकारिता मंत्री वो हैं। तो ऐसे में अब इन तमाम कॉर्पोरेटिव बैंक में जो एनसीपी और तमाम ये Maharashtra में जो पार्टियां हैं, जो सत्ता में हैं, उनकी तरफ से जो घोटाले किए गए हैं, जाहिर तौर पर अब उन पर शिकंजा कसा जाएगा। और ये किसी से भी छिपा नहीं है कि आखिर किस तरीके से सहकारिता विभाग में Maharashtra में बड़े घोटाले हुए हैं। एनसीपी के तमाम बड़े नेता, फिर चाहे वो एनसीपी प्रमुख Sharad pawar हों या उनके भतीजे अजीत पवार हों, इसके अलावा अब Nawab Malik का नाम भी सामने आया है। ये किस तरीके से तमाम जो चीनी कारखाने हैं, तमाम जो कॉर्पोरेटिव बैंक हैं, उनमें बड़े घोटाले कर चुके हैं। Maharashtra स्टेट कोऑपरेटिव बैंक में पच्चीस हजार करोड़ रुपए का घोटाला भी किसी से छिपा नहीं है, जिसमें अजीत पवार का नाम शामिल है। तो इन तमाम मामलों में ईडी शिकंजा कस चुकी है, आयकर विभाग भी छानबीन कर रहा है और यही वजह है कि अब इस तरीके से कॉर्पोरेटिव बैंक को बदनाम करने का ये षड्यंत्र जो है वो एनसीपी के नेता रच रहे हैं ताकि किसी तरीके से खुद की छवि को सुधारा जा सके। लेकिन घोटाले सामने हैं और एक एक कर इन तमाम घोटालों का खुलासा हो रहा है। फिलहाल Nawab Malik मुश्किलों में इसलिए हैं कि ना सिर्फ ये जो जिला सेंट्रल कॉर्पोरेटिव बैंक ने मानहानि का मुकदमा Nawab Malik पर दर्ज किया है, जो कि एक हजार करोड़ रुपए का मानहानि का मुकदमा है, बल्कि इसके अलावा भी Nawab Malik पर कई मानहानि के केस जो हैं वो दर्ज हो चुके हैं। mohit काम्बोज की ओर से मानहानि का केस Nawab Malik पर दर्ज किया गया। इसके अलावा 125 करोड़ का मुकदमा जो है वो जो Sameer wankhede के पिता हैं ज्ञानदेव वानखेड़े, उन्होंने नवाब मलिक के खिलाफ दायर किया है। तो नवाब मलिक फिलहाल बेहद मुश्किल में है। नवाब मलिक जो अपने दामाद समीर खान को बचाने के लिए हर रोज प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, हर रोज Sameer wankhede पर आरोप लगा रहे थे, BJP के तमाम नेताओं पर आरोप लगा रहे थे, अब कहीं ना कहीं इन तमाम आरोपों को लगाकर उन्होंने अपने ही पैरों पर कुल्हाड़ी मार ली है, क्योंकि अब BJP नवाब मलिक के एक एक घोटाले का पर्दाफाश कर रही है। फिर चाहे वो कॉरपोरेटिव बैंक में किया गया घोटाला हो या कॉरपोरेटिव अलग अलग सेक्टर में किए गए घोटाले हो, चीनी कारखाने इसमें हैं और जाहिर तौर पर तमाम कॉरपोरेटिव बैंक इसमें शामिल हैं। किस तरीके से एक के बाद एक तमाम uddhav thackeray सरकार के नेता और मंत्रियों के नाम सामने आ रहे हैं, तो शिकंजा एक के बाद एक तमाम लोगों पर कसा जा रहा है। फिलहाल आपको बता दें, नवाब मलिक की अगर बात की जाए तो इस पूरे मामले में अब Bombay High Court ने नवाब मलिक से जवाब मांगा है और जो बैंक की ओर से याचिका दायर की गई है, जो मुकदमा दायर किया गया है, उसमें दरअसल ये कहा गया है कि बैंक को तत्काल पूर्ण और बिना शर्त माफी नवाब मलिक एक पोस्ट करे, यानी माफी बैंक से मांगे और मानहानिकारक होर्डिंग के माध्यम से लगाए गए बैंक के खिलाफ आरोपों को वापस लिया जाए। साथ ही ये भी मांग बैंक की ओर से की गई है कि दरअसल एक मराठी अखबार के जरिए बैंक से पूरी माफी जो है वो नवाब मलिक उसमें पब्लिश करें। और साथ ही बैंक की ओर से ये भी कहा गया है कि जो नुकसान बैंक को हुआ है, जो उनका बिजनेस खराब हुआ है, उसको लेकर अब नवाब मलिक एक हजार करोड़ की राशि का भुगतान बैंक को करें, ये मांग उनकी तरफ से की गई है। फिलहाल इस पूरे मुकदमे में अंतरिम आवेदन सोमवार को सुनवाई जो है वो इस पूरे मामले में होगी, जब जस्टिस रियाज आई छागला ने नवाब मलिक और दूसरे तमाम आरोपियों से इस पूरे मामले पे जवाब मांगा है। छह सप्ताह के अंदर उन्हें जवाब देना है। तो ये पूरा मामला यानी एक और बड़ा घोटाला, एक और बड़ा जो आरोप है वो नवाब मलिक पर बैंक की ओर से लगाया गया है। अगर बैंक की छवि को नुकसान पहुंचाने की कोशिश नवाब मलिक की ओर से की गई है, अगर ये आरोप सिद्ध होते हैं तो जाहिर तौर पर नवाब मलिक की मुश्किलें अब कहीं ज्यादा Maharashtra में बढ़ती नजर आएंगी, क्योंकि अल्पसंख्यक मंत्री Maharashtra में नवाब मलिक हैं, लेकिन पिछले कुछ दिनों से वो भूल चुके हैं कि आखिर वो Maharashtra में किस मंत्री पद पर बैठे हुए हैं, आखिर उनकी जिम्मेदारी क्या है। वो एक के बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, आरोप लगा रहे हैं। लेकिन अब आपको बता दें, Sameer wankhede केस में भी अब Bombay High Court ने नवाब मलिक पर चार महीने तक Sameer wankhede के खिलाफ वो कोई टिप्पणी नहीं कर पाएंगे, ये आदेश दे दिया है। यानी नवाब मलिक के पास अब कोई रास्ता नहीं बचा है और यही वजह है कि वो BJP पर आरोप लगा रहे हैं और BJP लगातार नवाब मलिक के तमाम आरोपों का पर्दाफाश कर रही है। नवाब मलिक आखिर क्या है, क्या वजूद है, किस तरीके से घोटाले किए गए हैं, ये तमाम बड़े खुलासे BJP की ओर से किए गए हैं। फिर चाहे वो आ, मामला जमीन का रहा हो या फिर अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद से कनेक्शन का मामला रहा हो, इसको लेकर भी Maharashtra के पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने बड़ा खुलासा किया था कि दरअसल दाऊद के गुर्गों से सीधे कनेक्शन नवाब मलिक के हैं और अगर ऐसा है तो जाहिर तौर पर यह बेहद गंभीर मामला Maharashtra में है कि आखिर क्यों इस तरीके से तमाम घोटाले जो हैं वो किए जा रहे हैं, फिर चाहे वो जमीन खरीदने में किया गया हो या फिर अलग अलग विभागों में ट्रांसफर पोस्टिंग के नाम पर हो रही वसूली हो या बार और रेस्टोरेंट के मालिकों से वसूले जाने वाला पैसा हो, ये तमाम uddhav thackeray सरकार के नेता और मंत्री हैं जो एक के बाद एक ईडी, आईटी और सीबीआई के शिकंजे में आ रहे हैं। लेकिन अब कॉरपोरेटिव बैंक में ये जो मामला सामने आया है कि नवाब मलिक ने बैंक की छवि खराब करने की कोशिश की है, इन्हीं बैंक में घोटाले नवाब मलिक और एनसीपी की ओर से किए गए हैं। और अब जब सहकारिता मंत्रालय का गठन हो चुका है, अब जब सहकारिता विभाग के लिए एक अलग मंत्रालय बन चुका है और ये मालूम इन्हें हो चुका है कि अब घोटाले नहीं हो पाएंगे, तो इस तरीके से बैंक की छवि खराब करने की कोशिश में अब uddhav thackeray सरकार में ये नेता और मंत्री लगे हुए हैं। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।